हेलो फ्रेंड्स, diljitdosanjh और parineetichopra की फिल्म amar singh chamkila का ट्रेलर रिलीज़ हो गया है। नेटफ्लिक्स की यह फिल्म पंजाब के ओरिजिनल रॉक स्टार कहे जाने वाले सिंगर amar singh chamkila पर आधारित है। इस फिल्म का निर्देशन अमिता अमितियाज़ अली ने किया है, वहीं सिंगर ए आर रहमान का है। बता दें कि यह फिल्म 12 अप्रैल के दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ होने वाली है। तो आइए बात करते हैं इसके ट्रेलर के बारे में। दो मिनट सैंतीस सेकंड का इस यह ट्रेलर में दिखाया गया है कि ऐसे पंजाब के दिवंगत गायक amar singh chamkila ने ज़ीरो से अपनी शुरुआत की थी। अमर के नाम मन में दिन रात संगीत चल रहा होता है। वह कारखाने में बैठकर जुराबे बनाता है, फिर एक दिन उसे स्टेज पर गाने का मौका मिलता है। लोगों को उसका गाना बहुत ज़्यादा पसंद आता है और वह रातों रात स्टार बन जाता है। किंतु कुछ समय बाद लोग उसे परेशान उससे परेशान हो गए, उस पर गंदे गा, गाने का आरोप लगाने लगे। लेकिन वह नहीं रुका, वह आगे बढ़ता रहा। इधर उसके दुश्मनों की संख्या भी उसी तरह बढ़ती चली गई। लोगों को दिवंगत गायक पर बनी इस ट्रेलर का का ट्रेलर का काफ़ी पसंद आ रहा है। वह ट्रेलर के नीचे कमेंट में दिलजीत दोसांझ की तारीफ कर रहे हैं। एक यूज़र ने लिखा, जब दिलजीत दोसांझ, इम्तियाज़ अली और ए आर रहमान हो तो क्या आप तो क्या चाहिए। दूसरे यूज़र ने लिखा, बायोपास को देखने का अलग ही मज़ा है। तीसरे यूज़र ने लिखा, यह महीना काफ़ी अच्छा है, पहले सिद्धू पूजा के पुनर्जन्म की खबर आई, अब अमर पाजी के सच सामने आ गया। amar singh chamkila के का जन्म 1960 में पंजाब में हुआ था। दिवंगत गायक ने मह, महज 20 साल की उम्र में अपने गानों से धूम मचा दी थी। 70 के दशक में अमर सिंह ने हाईएस्ट रिकॉर्ड सेलिंग का रिकॉर्ड बना लिया था। हालाँकि 27 साल की उम्र में वह इस दुनिया को अलविदा कह गए। 18 मार्च 1988 के दिन कुछ अज्ञात हमलावरों ने amar singh chamkila की गोली मारकर हत्या कर दी थी। उन लोगों की उन, उन लोगों ने उनकी पत्नी को भी नहीं छोड़ा था। अमर सिंह के साथ उनकी भी हत्या कर दी गई थी। इस मूवी का इंतज़ार इंतज़ार उसके फैंस को काफ़ी बेसब्री थे से था। लॉन्च इवेंट में दिलजीत भावुक भी दिखे। इस फिल्म के निर्माता इम्तियाज़ अली हैं। फिल्म में दिलजीत के साथ बॉलीवुड एक्टर parineetichopra भी नजर आएँगी। दिलजीत अपने गानों से भले ही लोगों का दिल ना दिल जीत चुके हों, लेकिन उसके अभिनय का हर कोई कायल है। इस फिल्म के माध्यम से वह अपनी अलग ही पहचान बनाने में लगे हुए हैं। इम्तियाज़ अली के निर्देशन में बनी amar singh chamkila की पहले से ही चाह चाहें होने लगी थी। वहीं आज ट्रेलर जारी होने के बाद तो मानो हर कोई इसकी तारीफ कर रहा है।
यह फ़िल्म अपने युग में बेहद मशहूर होने वाले कलाकार चमकीला के जीवन पर आधारित है। दिलजीत इसमें मुख्य किरदार में नज़र आएँगे। amar singh chamkila 1980 के दशक में अपने शक्तिशाली संगीत के माध्यम से गरीबी से बेहद प्रसिद्धि तक पहुँचे थे। उनका संगीत गाँव विशेषकर महिलाओं को मंत्रमुग्ध कर देता था। ट्रेलर लॉन्च के मौके पर दिलजीत ने इम्तियाज़ के साथ जुड़े कुछ किस्से भी सुनाए। साथ ही उन्होंने अपना अनुभव भी साझा किया। दिलजीत के निर्देशन में अभिनेता की तारीफ़ करते हुए बताया कि दिलजीत चमकीला के किरदार में पूरी तरह समा गए थे। उन्होंने इस किरदार की पूरी मेहनत के साथ अपना बेस्ट दिया है। इस मौके पर दिलजीत की आँखों में आँसू भी आ गए थे और वह भावुक हो गए थे। फ़िल्म के अभिनेता और निर्देशक amar singh chamkila से पंजाब के मूल रॉक स्टार की अनकही सच्ची कहानी को लोगों के बीच ला रहे हैं। कैसे चमकीला गरीबी को छाया से निकलकर 80 के दशक में अपने संगीत की ताकत के कारण लोकप्रियता की ऊंचाइयों तक पहुँचे। अपने जीवन में उन्होंने कई उतार चढ़ाव भी देखे, इसके बावजूद उन्होंने कैस, कैसे तरक्की की। 27 वर्ष की उम्र में उनकी हत्या कर दी गई थी। यह सभी चीज़ें फ़िल्म में बखूबी से दिखाई गई हैं। amar singh chamkila 12 अप्रैल से ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीम होने के लिए तैयार है। amar singh chamkila का ट्रेलर काफ़ी दमदार है। ट्रेलर से यह भी पता चलता है कि फिल्म को रियल लोकेशन पर शूट किया गया है। यह हमें पंजाब के original rock star amar singh chamkila से परिचित कराता है, जिन्हें अक्सर पंजाब का एल्विस प्रेस्ली कहा जाता है। यह दर्शकों को पंजाब के लोक संगीत की झलक भी देता है, जहां कभी चमकीला की आवाज़ गरजती थी। ट्रेलर से यह भी साफ हो गया है कि फिल्म में parineetichopra चमकीला की पत्नी और सिंगिंग पार्टनर अमरजोत का किरदार निभाती नजर आएँगी। amar singh chamkila को 27 साल की उम्र में हत्या कर दी गई थी। अब उनकी कहानी पर्दे पर धमाल मचाएगी। ट्रेलर की शुरुआत में diljitdosanjh की ड्रेसिंग अंदाज में एंट्री होती है। दिलजीत से एक लड़की कहती नजर आती है, चमकील एविल ऑफ पंजाब को दुनिया भर में अपने गंदे और अश्लील गीतों के लिए जाना जाता है। यह सुनकर दिलजीत कहते हैं, आपको तो बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा होगा कि मैं बता कि मैं बताता हूँ। इसके बाद अमर सिंह के किरदार में दिलजीत एक कारखाने में नजर आते हैं। इसके बाद वह अपने दोस्त से कहते सुनाई देते हैं, दिन रात मेरे दिमाग में संगीत चल रहा है, और मैं जुराबे बना रहा हूँ। इसके बाद उनका दोस्त कहता है, तू है कौन? तो दिलजीत कहते हैं, आज कुछ नहीं हूँ, लेकिन कल हो जाऊँगा। इसके बाद ट्रेलर में दिलजीत और परिणीति की रोमांटिक केमिस्ट्री की भी झलक मिलती है। दिलजीत और परिणीति ट्रेलर में एक साथ खूब स्टेज पर परफॉर्मेंस देते हुए नजर आते हैं। ट्रेलर में amar singh chamkila के किरदार में दिलजीत पर गंदे गाने के आरोप भी लगते हैं, उन पर हमला भी होता है। ट्रेलर के लास्ट में वह कहते नजर आते हैं, मुझे बड़े पर्दे पर खुद को दिखाने का बहुत शौक था। ओवरऑल amar singh chamkila दो मिनट अठतीस सेकंड का यह ट्रेलर ट्रेलर काफ़ी मज़ेदार है। ट्रेलर रिलीज़ होने के तुरंत बाद कई सोशल मीडिया यूजर्स ने अपना रिएक्शन देने शुरू कर दिया है। फिल्म के लिए एक्साइटमेंट जाहिर करते हुए कुछ ने तर्क दिया है कि फिल्म निर्देशित रूप में ब्लॉकबस्टर होगी। कईयों ने लिखा, दिलजीत को फिल्म में देखने के लिए वह इंतज़ार नहीं कर रहे। यह फिल्म 12 अप्रैल को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ होने वाली है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे। Bye friends.